कानडा की वीजा अप्लिकेशन में अब आ सकते हैं डिले यही रहेगा आज का वीडियो का टॉपिक और यह डिले का रीजिन क्या है और यह कैसे आपको इफेक्ट कर सकते है क्या है अब रेल्त खाई एके तो सकते हैं अब दैण इसफेख़ घूछी कन अर hon झालरे से B Uhm आर प्यलिस प्राफ्ट कि इतने फिरा निई एड़ से अगा जालिटिए और सब्टाइब आए प्लिकीन अखरा कूटन चेली कह प्लिक जाएब nedenए जब अबने अबड साइ्टारी से कऐ खर्डिकीन का application करना चाहते है study visa का लेकिन उनका जो delay का chances है वो बहुत high रहेगा और ये अब मान के चलिए एक certain number of days आपका agent कहते है कि जब हम file लगा देंगे तो इतने time में हमारे पास result आ जाएगा लेकिन अब आपको जाना दिरवेट करनी पर सकती है इसका reason है the recent decision of the government of India जिसमें Canada के 41 delegates को उसने वापस जाने के लिए कह दिया है which means जो work load है जो 41 delegates संभाल रहे थे अब उस work को करने वाला कोई नहीं है जितनी speed से ये visa applications को process किया जा रहा था अब उस speed पर बिलकुल भी नहीं हो पाएंगे and अब ये tussle जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रही है अगर आप मेंसे किसी ने भी recently अपनी study visa application अप्लाइ की थी तो आप comment section में ये जुरूर बताएगे कि आपने कितने band पे लगाई थी क्योंकि अब allowed है कि आप 5.5 in 1 या 5 in 1 पे भी लगा सकने अगर overall 6 है तो आपका success rate क्या रहा और कितने time में आपका visa आया because this is really important which would really help many other students to understand that how is the visa success rate at the same time how much time it is taking now और अगर इतना time अभी visa आने में अगर लगा तो आने वाले time में आपको कम से कम भी 2-3 weeks extra time मान के चलना पड़ेगा that would be the delay right so this is very much important for you to understand के अगर आप किसी particular intake के लिया भी apply कर रहे हैं तो you have to speed up so that आने वाले time के हिसाम से आप अपनी process in time complete कर पाएं ताकि जो delays आपकी तरफ से अगर नहीं होंगे तो आप फिर भी time बचा लेंगे क्योंकि अब consulate तो time जादा लेगा ही लेगा और अगर आप भी अपनी processing में बहुत जादा delay कर देंगे that would actually result into a disaster right so all I would say is that please do not panic because it's now happening and we have to adjust accordingly but all I can say के आप अपनी दरफ से कोई delay ना रखें तांके आप अगले semester में या जिस भी semester के लिए आप प्लाइ कर रहे हैं आपका time ली जो application है वो process हो चाए thanks for watching the video dear friends bye bye for now